नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 3 नवंबर, दिन शुक्रवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। वनडे विश्व कप में भारतीय टीम जीत का सता लगाते हुए सेमीफाइनल में जाने वाली पहली टीम बनी। दुधारू मवेशियों का बीमा कराने के लिए अपनाएं ये तरीका। KKPathak ने शिक्षा विभाग के कर्मचारियों के लिए जारी किया फरमान। train में सफर करने से पहले जान ले इन जरूरी नियमों को। पीएम किसान योजना के लाभार्थी को इस वजह से लौटानी पड़ सकती है सम्मान निधि की राशि। अब चले बढ़ते हैं बिहार के अब तक की 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Assam Direct Recruitment Commission में 12,600 पदों पर निकली भर्ती। Assam Direct Recruitment Commission की तरफ से ग्रेड 3 और ग्रेड 4 के 12,600 पदों के लिए भर्ती निकाली गई है। ऐसे में वो लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वो official website assam dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन तरीके से अपना आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि आवेदन करने की अंतिम तारीख 29 नवंबर 2023 तक निर्धारित की गई है। इसके लिए अगर शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो कैटेगरी 1 के पदों के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स ग्रेजुएट होने चाहिए। वहीं कैटेगरी 2 के लिए आवेदन करने वाले कैंडिडेट्स 12वीं पास होने चाहिए। इसके अलावा कैटेगरी 3 और 4 के लिए कैंडिडेट्स को 10वीं पास होना अनिवार्य है। इससे जुड़ी अधिक जानकारी हासिल करने के लिए जारी किए गए अधिसूचना को एक बार जरूर देख लें। दुधारू मवेशियों का बीमा कराने के लिए अपनाएं ये तरीका। बिहार सरकार के पशु एवं मत्स्य संसाधन विभाग के द्वारा दुधारू मवेशियों के पशु बीमा की योजना चलाई जाती है। ऐसे में इस योजना से संबंधित जानकारी को आईपीआरडी के द्वारा एक पोस्ट शेयर कर दी गई है, जिसके तहत बताया गया है कि बीमा कंपनी के द्वारा दुधारू मवेशियों का बीमा एक वर्ष के लिए किया जाता है। वहीं बीमा कंपनी के द्वारा दुधारू मवेशियों में डाटा ईयर टैग लगाया जाएगा, जिसकी सुरक्षा की जिम्मेदारी लाभुक की होगी। ऐसे में वो लोग जो इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं और अपने दुधारू पशु की बीमा कराना चाहते हैं तो आवेदक अपना आवेदन गव्य विकास निदेशालय के website dairy dot Bihar dot G O V dot in पर जाकर ऑनलाइन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना से जुड़ी अधिक जानकारी के लिए संबंधित जिला के जिला गव्य विकास पदाधिकारी से संपर्क स्थापित कर सकते हैं। Bihari Pehchaan में आज हम बात करेंगे Janaki Vallabh Shastri के बारे में। आचार्य Janaki Vallabh Shastri एक भारतीय हिंदी कवि, लेखक और आलोचक थे। उन्होंने 2010 में पद्मश्री लेने से यह कहते हुए इनकार कर दिया कि उनके शिष्य श्री से कहीं अधिक योग्य हैं। उन्होंने उन्नीस सौ चौरानवे में पद्मश्री लेने से भी इनकार कर दिया था। वे छायावादोत्तर काल के सुविख्यात कवि थे। इनका काव्य संसार बहुत ही विविध और व्यापक है। वे थोड़े से कवियों में रहे हैं जिन्हें हिंदी कविता के पाठकों से बहुत मान सम्मान मिला है। प्रारंभ में उन्होंने संस्कृत में कविताएं लिखी, फिर महाकवि निराला की प्रेरणा से हिंदी में आए। Janaki Vallabh Shastri ने कई प्रसिद्ध कहानियां, उपन्यास, नाटक, जीवनियां, निबंध, गजलें और गीत लिखे हैं। उनकी प्रसिद्ध कृतियों में बंदी मंदिरम, काकली, राधा रूप अरूप, तीर तरंग, मेघगीत, गाथा, पशानी, तमसा, इरावती, कालिदास उपन्यास शामिल है। इन Janaki Vallabh Shastri को विभिन्न पुरस्कारों जैसे राजेंद्र शिखर पुरस्कार, भारत भारती पुरस्कार, शिव पूजन सहाय पुरस्कार आदि से सम्मानित किया जा चुका है।
train में सफर करने से पहले जान ले इन जरूरी नियमों को। यात्रियों को किसी प्रकार की असुविधा न हो, इसको देखते हुए रेलवे की ओर से कई नियम बनाए जाते हैं, जिन्हें किसी भी यात्री को train से सफर करने से पहले जानना अनिवार्य होता है। दरअसल अगर इन नियमों का उल्लंघन किया जाता है तो कानूनी कार्रवाई भी की जा सकती है। बता दें कि train में आप 40 से 70 किलोग्राम तक का ही वजन लेकर सफर कर सकते हैं। अगर आप इससे ज्यादा वजन लेकर सफर करते पकड़े जाते हैं तो आपको अतिरिक्त सामान के लिए ज्यादा किराए का भुगतान करना होगा। वहीं इसके अलावा ट्रेनों में कुछ सामानों को ले जाने पर मनाही होती है, जिनमें ज्वलनशील पदार्थ, विस्फोटक पदार्थ, बदबूदार वस्तुएं, गैस सिलेंडर, सिगरेट, स्टोव आदि। वहीं अगर आपके पास प्लेटफॉर्म टिकट है तो आप इस टिकट की मदद से भी ट्रेनों में यात्रा कर सकते हैं। हालांकि प्लेटफॉर्म टिकट लेकर train में चढ़कर आपको टीटीई से टिकट लेनी जरूरी है। ऐसे में अगर आप भी train से यात्रा करते हैं तो इन नियमों को अपने ध्यान में जरूर रखें ताकि आपको किसी तरह की परेशानी का सामना न करना पड़े। वनडे विश्व कप में भारतीय टीम जीत का सता लगाते हुए सेमीफाइनल में जाने वाली पहली टीम बनी। श्रीलंका के खिलाफ मुकाबले में टॉस हारने के बाद बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम ने शानदार प्रदर्शन करते हुए शुभमन गिल के बानवे, विराट कोहली के अट्ठासी और श्रेयस अय्यर के छप्पन गेंदों में बेरासी रनों की शानदार पारी के बदौलत श्रीलंका को तीन सौ अंठावन रन का लक्ष्य दिया। भारतीय बल्लेबाज श्रेयस अय्यर ने आतिशी पारी खेलते हुए अपनी पारी के दौरान तीन चौके और छह गगनचुंबी छक्के लगाए थे। इस लक्ष्य का पीछा करने उतरी लंकाई टीम महज सौ रनों पर अंदर ढेर हो गई। इस मुकाबले में भारतीय गेंदबाज जसप्रीत बुमराह ने एक विकेट, मोहम्मद शमी ने पांच विकेट, सिराज ने तीन विकेट लेकर भारत को सेमीफाइनल में पहुंचा दिया। भारत अपने सात में से सात मैच जीतकर चौदह अंक हासिल करते हुए वनडे विश्व कप 2023 के सेमीफाइनल में जाने वाली पहली टीम भी बन गई है। जिलों में कोर्ट में लंबित कांडों की नौ बिंदुओं पर होगी समीक्षा। गृह विभाग के अपर मुख्य सचिव डॉक्टर एस सिद्धार्थ के द्वारा राज्य के सभी जिलाधिकारी एवं वरीय पुलिस अधीक्षक को जानकारी देते हुए बताया गया है कि राज्य के सभी जिलों के कोर्ट में लंबित कांडों की समीक्षा नौ अलग अलग बिंदुओं पर की जाएगी। उन्होंने कहा कि बयान, बहस एवं निर्णय के लिए लंबित कांडों, एससी एसटी अत्याचार निवारण व पॉक्सो कानून, जघन्य अपराध और सशस्त्र अधिनियम के कांडों की भी समीक्षा की जाएगी। इसके अलावा FSL, PM report, injury report के लिए लंबित कांडों तथा अन्य महत्वपूर्ण प्रशासनिक मामले भी देखे जाएंगे। बता दें कि विभाग के अनुसार जिला स्तरीय अनुश्रवण समिति की प्रत्येक महीने वाली बैठक में इन विषयों की समीक्षा की जाएगी। मालूम हो कि डीएलएमसी की बैठक जिला एवं सत्र न्यायाधीश की अध्यक्षता में होती है। KKPathak ने शिक्षा विभाग के कर्मचारियों के लिए जारी किया फरमान। बिहार सरकार के शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KKPathak के द्वारा राज्य के सरकारी विद्यालयों के नियमित निरीक्षण व्यवस्था को और प्रभावी बनाने को लेकर समग्र शिक्षा अभियान से जुड़े कर्मियों को विद्यालय जांच की बड़ी जिम्मेदारी दी गई है, जिसके तहत अब शिक्षा विभाग के कर्मियों को हर रोज दस सरकारी विद्यालयों का निरीक्षण करना होगा। वहीं ऐसे में जिन अधिकारी के द्वारा दस विद्यालय का निरीक्षण नहीं किया जाता है उन्हें कारण बताना होगा। बता दें कि विद्यालय निरीक्षण रिपोर्ट संबंधित प्रखंड के बीईओ के माध्यम से भेजी जाएगी। इस संबंध में डीईओ के द्वारा जानकारी देते हुए बताया गया है कि यह विद्यालय निरीक्षण कार्य सुबह 9 बजे से 11 बजे तक किया जाएगा और फिर 11 बजे से 2 बजे तक अपने क्षेत्र के अधीन कार्य करेंगे और दोपहर 2 बजे से शाम 4 बजे तक विद्यालय निरीक्षण के अपने कार्यों का निष्पादन करेंगे। छपरा नाव हादसे पर सीएम नीतीश ने व्यक्त की संवेदना, मुआवजे देने का किया ऐलान। बीते दिन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा saran जिला के मांझी प्रखंड के मटियार में सरयू नदी में हुए नाव हादसे पर अपनी शोक संवेदना व्यक्त की गई है। उन्होंने कहा कि यह दुर्घटना बेहद दुखद है। मुख्यमंत्री के द्वारा मृतक के परिजनों को दुख की इस घड़ी में धैर्य धारण करने की शक्ति प्रदान करने की ईश्वर से प्रार्थना की गई। इसके साथ ही मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा मृतकों के आश्रितों को चार चार लाख रुपए का अनुग्रह राशि अविलंब उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि नाव हादसा सरयू नदी में बुधवार को शाम को हुआ था। उस समय नाव पर उन्नीस लोग सवार थे, जिनमें से खबर लिखे जाने तक चौदह लोग लापता थे। वहीं बीते दिन सुबह से ही जिला प्रशासन के द्वारा सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है। घर की साफ सफाई में अगर मिले दो हजार के नोट तो यहाँ करें एक्सचेंज। दीपावली का त्योहार आने वाला है, ऐसे में इस त्योहार को लेकर सभी घरों में साफ सफाई की जाती है। लेकिन अगर इस साफ सफाई के दौरान आपको दो हजार रुपए के नोट मिल जाते हैं तो इसके लिए घबराने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप अपने दो हजार रुपए के नोट को अभी भी एक जगह एक्सचेंज करवा सकते हैं। हालांकि बैंक के द्वारा दो हजार रुपए के नोटों को लेने से और एक्सचेंज करने से मना कर दिया गया है, लेकिन आप इसे अपने घर के नजदीकी पोस्ट ऑफिस में जाकर बदलवा सकते हैं। इसके अलावा लोग दो हजार रुपए के नोट को अपने बैंक खाता में जमा कराने के लिए इंश्योर्ड मेल के जरिए भी रिजर्व बैंक के डेजिग्नेटेड रीजन ऑफिस भेज सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आरबीआई की ओर से उन्नीस मई को दो हजार रुपए का चलन से वापस लेने की घोषणा की गई थी और आरबीआई के अनुसार अब तक बैंकों के पास दो हजार रुपए मूल्य के कुल नोट में से संतानवे फीसदी से अधिक नोट आ चुके हैं। नियोजित शिक्षकों को लेकर सीएम नीतीश का बड़ा ऐलान। बीते दिन मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा पटना के गांधी मैदान में नवनियुक्त शिक्षकों को नियुक्ति पत्र बांटने के दौरान नियोजित शिक्षकों को लेकर एक बड़ा ऐलान किया गया। उन्होंने कहा कि वैसे तो सरकार की ओर से नियोजित शिक्षकों को पैसे दिए जा रहे हैं, लेकिन उन लोगों की मांग को ध्यान में रखते हुए एक मामूली परीक्षा लेकर नियोजित शिक्षकों को सरलीकरण कर देंगे। इसके साथ उन्होंने यह भी कहा कि अगले दो महीने में बाकी बचे एक दशमलव दो शून्य लाख पदों पर शिक्षकों की नियुक्ति की कार्रवाई भी होगी। सीएम नीतीश के द्वारा मंच से शिक्षा विभाग के अपर मुख्य सचिव KKPathak की तारीफ करते हुए कहा गया कि आज हमें मंच से काफी खुशी हो रही है कि हमने KKPathak को शिक्षा विभाग का अपर मुख्य सचिव बनाया। आज इनके काम की तारीफ हो रही है, जो सुनकर खुशी हो रही। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे सुजाता स्तूप के बारे में।
सुजाता स्तूप, जिसे सुजाता कुटी स्तूप या सुजाता गढ़ भी कहा जाता है, एक बौद्ध स्तूप है जो भारत के बिहार राज्य में बोधगया से थोड़ा पूर्व में सेनानी ग्राम गांव में स्थित है। यह बोधगया शहर से सीधे फल्गु नदी के पार स्थित है, जहां कहा जाता है कि गौतम बुद्ध को ज्ञान प्राप्त हुआ था। इसे शुरू में दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में बनाया गया था, जैसा कि पास के मठ में गहरे भूरे रंग के पॉलिश किए गए सामान और एक छिद्रित सिक्के की खोज से पुष्टि होती है। यह स्तूप बकरौर गाँव की दूधवाली सुजाता को समर्पित था, जिसके बारे में कहा जाता है कि उसने इस स्थान पर गौतम बुद्ध को दूध और चावल खिलाया था जब वह एक बरगद के पेड़ के नीचे बैठे थे, जिससे उनका सात साल का उपवास और तपस्या समाप्त हो गई और अनुमति मिली उसे मध्य मार्ग के माध्यम से रोशनी प्राप्त करने के लिए। स्तूप को मूल रूप से अशोक के एक स्तंभ से सजाया गया था, जिसे अठारह सौ के दशक में निर्माण सामग्री के लिए आंशिक रूप से उत्खनन किया गया था। फिर गया के गोल पाथर चौराहे पर रखा गया और अंततः उन्नीस सौ छप्पन में बोधगया में स्थानांतरित कर दिया गया। स्तूप बोधगया के मूल परिदृश्य का एक अभिन्न अंग था और इसे सदियों से कई बार सुदृढ़ और विस्तारित किया गया था। पीएम किसान योजना के लाभार्थी को इस वजह से लौटानी पड़ सकती है सम्मान निधि की राशि। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो पीएम किसान सम्मान निधि योजना का लाभ उठा रहे हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि कृषि पदाधिकारी गोपाल प्रसाद के द्वारा वैसे किसान जो पात्रता छिपाकर गलत तरीके से इस योजना का लाभ उठा रहे हैं, वैसे किसानों से बहुत जल्द ही कृषि विभाग के द्वारा राशि की वसूली की जाएगी। बता दें कि कृषि पदाधिकारी के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार ऐसे किसानों को कृषि विभाग के द्वारा नोटिस तामिल कराया जा रहा ताकि जल्द से जल्द संबंधित राशि वापस कराया जा सके। बता दें कि इन किसानों से हर हाल में राशि की रिकवरी की जाएगी। मालूम हो कि बक्सर के सिमरी प्रखंड में से कुल एक सौ नौ किसान हैं जिनसे चौदह लाख चालीस हजार रुपए की वसूली की जानी है। थाली बजाकर आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका ने किया प्रदर्शन। बीते दिन बिहार आंगनबाड़ी कर्मचारी संघ के आह्वान पर भागलपुर जिले के सभी आंगनबाड़ी सेविका और सहायिका के द्वारा भागलपुर समाहरणालय परिसर स्थित डीएम कार्यालय के सामने मानदेय बढ़ाने संबंधित अपने पांच सूत्री मांगों को लेकर सरकार के खिलाफ थाली बजाकर जमकर प्रदर्शन किया गया और साथ ही नीतीश भिक्षाम देही के नारे भी लगाए गए। इस दौरान सेविका सहायिका के द्वारा कहा गया कि हम लोग अपने मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन राज्य सरकार केंद्र सरकार पर और केंद्र सरकार राज्य सरकार पर आरोप लगाने का काम कर रही है, लेकिन हमारी मांगों पर कोई ध्यान नहीं दे रही और उसे पूरा नहीं किया जा रहा। यही वजह है कि हम सभी अनिश्चितकाल हड़ताल पर हैं। इसके साथ ही उनके द्वारा यह भी कहा गया कि अगर हमारी मांगों को पूरा नहीं किया जाता है तो जब हम पोलियो और कोरोना को भगा सकते हैं तो नीतीश कुमार की सरकार को भी भगाने में कोई कसर नहीं छोड़ेंगे। भ्रष्टाचार के आरोप में बीडीओ के ठिकानों पर हुई छापेमारी। बिहार सरकार इन दिनों लगातार भ्रष्टाचार की शिकायत मिलने पर एक्शन ले रही है। इसी कड़ी में अब patna से पहुंची निगरानी विभाग के द्वारा saran जिले के तरैया प्रखंड के बीडीओ कृष्ण कुमार सिंह के खिलाफ आय से पचासी फीसदी अधिक संपत्ति अर्जित करने के मामले पर उनके ठिकानों पर छापेमारी की गई है। बता दें कि बीडीओ के खिलाफ 30 अक्टूबर को मामला दर्ज किया गया था, जिसके बाद विभाग के द्वारा बीडीओ के saran और vaishali जिले में स्थित तरैया प्रखंड कार्यालय मढ़ौरा स्थित घर और हाजीपुर के वीर कुंवर सिंह कॉलोनी स्थित ससुराल में छापेमारी करते हुए उनासी हजार रुपए नकद, सैंतीस लाख तेईस हजार आठ सौ छह रुपए के सोने एवं चांदी के जेवरात, पच्चीस बैंकों के पासबुक, छह पॉलिसी में निवेश के कागजात और दस जमीन के डीड के कागजात बरामद किए गए हैं। वहीं इसके अलावा अपने परिजनों के नाम से चेक अवधि में अर्जित अचल संपत्ति का मूल्य इकतालीस लाख इकसठ हजार नौ सौ छह रुपए और चल संपत्ति का मूल्य अड़तीस लाख छियासी हजार रुपए है। बिहार विकलांग पेंशन योजना का ऐसे उठाए लाभ। बिहार सरकार के द्वारा राज्यवासियों के हित के लिए कई तरह की योजनाओं का संचालन किया जा रहा है। इन योजनाओं में से एक योजना बिहार विकलांग पेंशन योजना है, जिसकी मदद से सरकार की ओर से 40 प्रतिशत या उससे अधिक विकलांगता वाले व्यक्तियों को प्रतिमाह पेंशन उपलब्ध करवाया जाता है। हालांकि इस योजना का लाभ उठाने के लिए सरकार की ओर से कुछ पात्रता भी निर्धारित की गई है, जिसके तहत आवेदक बिहार का स्थायी निवासी होना चाहिए। आवेदक की न्यूनतम उम्र अठारह वर्ष और अधिकतम उम्र उनसठ वर्ष होनी चाहिए। आवेदक में न्यूनतम चालीस प्रतिशत डिसेबिलिटी होनी चाहिए। आवेदक किसी अन्य पेंशन का लाभ न ले रहा हो और आवेदक गरीबी रेखा से नीचे होना चाहिए। ऐसे में जो लोग इस योजना का लाभ उठाना चाहते हैं वह सर्विस प्लस बिहार पोर्टल से ऑनलाइन या ब्लॉक के आरटीपीएस काउंटर से ऑफलाइन आवेदन कर सकते हैं। बता दें कि इस योजना के तहत लाभार्थियों को प्रतिमाह चार सौ रुपए सरकार की ओर से दिए जाते हैं। प्रदेश में मौसम बना रहेगा शुष्क। बिहार में मौसम का मिजाज लगातार बदलने वाला है। बदलते हालात के बीच में अब न्यूनतम तापमान में कमी देखी जा रही। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार इस महीने में पूर्वा हवा के प्रवाह के कारण हर साल से इस बार ठंड कम रहने वाली है। हालांकि इस महीने में प्रदेश के कुछ हिस्सों में हल्की बारिश की संभावना जताई गई है। मौसम विभाग की तरफ से जारी अपडेट के अनुसार यह बताया जा रहा है कि साल 2023 के बाकी बचे दो महीनों में नवंबर और दिसंबर में पूरी तरह कड़कड़ाती ठंड में कमी देखने को मिलने वाली है। अब तक स्थिति के अनुसार इस बार प्रदेश में ठंड बहुत ज्यादा पड़ने की संभावना से इनकार किया गया है। साथ ही यह भी कहा गया है कि स्थानीय मौसमी परिस्थितियों पर भी कई बातें निर्भर करती है। प्रदेश में अगले 24 घंटे तक मौसम शुष्क बना रहने वाला है। राजधानी patna के साथ ही प्रदेश के आसपास के जिलों में भी तापमान में भी बढ़ोतरी की बात कही जा रही है। patna से सासाराम तक फोर लेन सड़क का जल्द निर्माण कार्य होगा शुरू। बहुत जल्दी patna से सासाराम तक एक सौ उन्नीस दशमलव पाँच किलोमीटर लंबे ग्रीनफील्ड फोर लेन एक्सप्रेस वे का निर्माण कार्य शुरू होने वाला है, जो कि दो चरणों में पूरा किया जा सकता है। बता दें कि पहले चरण के तहत सासाराम से आरा के बीच सड़क का निर्माण किया जाएगा, जिसकी लंबाई लगभग चौहत्तर किलोमीटर की होगी। वहीं दूसरे चरण के तहत आरा से patna के बीच सड़क का निर्माण किया जाएगा, जिसकी लंबाई लगभग पैंतालीस दशमलव पाँच किलोमीटर की होगी। बता दें कि इस ग्रीनफील्ड फोर लेन एक्सप्रेस वे के निर्माण पर तीन हजार तीन सौ संतावन करोड़ रुपए की लागत आने वाली है। मालूम हो कि सड़क के निर्माण होने से राज्य के कई जिलों को लाभ मिलेगा, जिनमें patna, अरवल, भोजपुर, rohtas व सासाराम है, जिनकी सड़कें जुड़ जाएंगी। वहीं इसके अलावा इस सड़क के निर्माण होने से वाराणसी जाने में भी सुविधा मिलेगी।
पांच वर्षों में राजकीय नलकूपों पर हुए खर्च का ब्यौरा तलब। लघु जल संसाधन विभाग के द्वारा राज्य सरकार के द्वारा दिए गए दिशा निर्देश के अनुसार राजकीय नलकूपों पर बीते पांच वर्षों से अब तक हुए खर्च की रिपोर्ट तैयार करने के लिए नलकूप योजना से जुड़े सभी कार्यपालक अभियंताओं को इसकी जानकारी देने का निर्देश दिया गया है। बता दें कि इसमें उन्हें उपयोगिता प्रमाण पत्र की रिपोर्ट भी देनी है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि विभाग के अपर मुख्य सचिव के निर्देश पर चालू और खराब पड़े सारे नलकूपों पर हुए खर्च की जानकारी देनी है। मालूम हो कि विभाग की ओर से सारे संबंध कार्यपालक अभियंताओं को विस्तृत प्रतिवेदन प्रपत्र के माध्यम से मुख्यालय को भेजने का निर्देश दिया गया है। इसके साथ ही तय समय में आवंटन उपलब्ध कराए गए राजकीय नलकूपों पर खर्च को लेकर उपयोगिता प्रमाण पत्र नहीं देने की स्थिति में संबंधित जिला पदाधिकारी और जिला पंचायती राज पदाधिकारी को पत्र लिखने का भी निर्देश दिया गया है। बिहार में यहाँ से दिख रहा हिमालय। राज्य में गुलाबी ठंड की शुरुआत हो गई है और इसी के साथ वाल्मीकि नगर वासियों को घर बैठे हिमालय पर्वत का दीदार हो रहा है। बता दें कि यहाँ की हवा इतनी साफ हो गई है कि घरों की छत से हिमालय की वादियां नजर आ रही। लोग सैकड़ों किलोमीटर दूर से इस प्रकृति की खूबसूरती को देख रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सीमावर्ती नेपाल के शिवालिक पर्वत श्रृंखला को बाह्य हिमालय भी कहा जाता है। इसी के ओर से हिमालय का दीदार अक्सर ठंड के मौसम में होता है। बता दें गुलाबी ठंड की शुरुआत होते ही वीटीआर की सुरमय वादियां सैलानियों को लुभा रही है। यहाँ सैलानियों का आना जारी हो गया है। नेपाल की पहाड़ियों से निकलकर वाल्मीकि नगर के मैदानी इलाकों में कल कल कर बहने वाली गंडक नदी में फिलहाल पानी के अभाव के कारण नौका विहार बंद है। सीपीआई की रैली में तेजस्वी यादव का केंद्र सरकार पर हमला। बीते दिन बिहार की राजधानी patna के मिलर हाई स्कूल के मैदान में आयोजित भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी यानी कि सीपीआई की भाजपा हटाओ देश बचाओ रैली में बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव के द्वारा संबोधित करते हुए केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला गया। उन्होंने कहा कि बिहार के द्वारा पहली बार यह रिकॉर्ड बनाया गया है कि हम एक साथ एक लाख से ज्यादा शिक्षकों को भर्ती कर रहे हैं, उसको लेकर भी भाजपा के लोग राजनीति कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि हमने जो वादा किया था दस लाख युवाओं को रोजगार देने का, उस पर हमने काम करना शुरू कर दिया है और अगर और ज्यादा युवाओं को रोजगार देने का काम करेंगे। उन्होंने कहा कि जिस तरह से हमने बिहार से भाजपा को खदेड़ने का काम किया है, यही काम अब हम लोग पूरे देश से करने जा रहे हैं। आप लोग एकजुट हो जाइए और पूरे देश से भाजपा को भगाने का काम कीजिए। जब तक देश से भाजपा नहीं जाएगी तब तक बेरोजगारी, किसानों और गरीबों की हालत में कोई सुधार नहीं आएगा। शिक्षक नियुक्ति को लेकर उपेंद्र कुशवाहा के पांच बड़े सवाल। बिहार में हो रही शिक्षक नियुक्ति को लेकर आरएलजेडी प्रमुख उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा बिहार सरकार से पांच सवाल पूछे गए हैं। बता दें कि सवाल उपेंद्र कुशवाहा के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर पूछा गया है। उन्होंने लिखा है कि युवाओं को नौकरी मिल रही है, हमें भी इस बात की खुशी है, लेकिन बिहार सरकार को कुछ बातें आज सबके सामने जरूर रखनी चाहिए। पहला, कुल भर्ती में पूर्णतः नई नियुक्ति कितनी है, क्योंकि जो जानकारी मीडिया के माध्यम से हम लोगों तक पहुंच रही है उसके अनुसार चालीस से पैंतालीस हजार नियोजित शिक्षकों को इसमें शामिल किया गया है।
दूसरा, बिहार के कितने युवाओं को इसमें रोजगार मिला? हमें प्राप्त जानकारी के अनुसार डोमिसाइल नीति नहीं लागू करने से 20 से पच्चीस हजार अन्य राज्यों के युवाओं को इस भर्ती में नौकरी मिली है। तीसरा, सामाजिक न्याय की बात करने वाले बताएं कि किस वर्ग के लोगों को कितनी नौकरी मिली है, तभी तो आपके सामाजिक न्याय का सच पता चलेगा। चौथा, अगर भर्ती में कोई गड़बड़ी नहीं हुई है तो जो लोग आंदोलन कर रहे हैं, जिसमें महिलाएं और दिव्यांग भी शामिल हैं, वो कौन है? पांचवा, जब आप शिक्षकों का स्कूल आवंटन एक महीने बाद करने वाले हैं, डॉक्यूमेंट की जांच भी आपकी अधूरी है, तमाम गड़बड़ियों को लेकर अभ्यर्थी आपसे गुहार कर रहे हैं, ऐसे में नियुक्ति पत्र बांटने की इतनी जल्दबाजी क्यों है? उन्होंने कहा कि लालू नीतीश सरकार को इन सभी सवालों का जवाब देना चाहिए। मीडिया के मित्रों से भी मेरा निवेदन है कि आप सरकार से उपयुक्त पांच सूत्री सवालों को अवश्य पूछें। भारत के इतिहास में आज की तारीख है कई कारणों से दर्ज। नाना राव की मथुरा स्थित संपत्ति को ध्वस्त करने के लिए अठारह में आदेश हुआ। असम हिंदी प्रचार समिति नामक एक संस्था उन्नीस सौ अड़तीस में कायम की गई। भारत के तत्कालीन प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ अड़तालीस में संयुक्त राष्ट्र महासभा में अपना पहला भाषण दिया। भारत में उन्नीस सौ चौरासी में हुए सिख विरोधी दंगों में तीन हजार से ज्यादा लोग मारे गए। भारत सरकार द्वारा दो हज़ार में डायरेक्ट टू होम प्रसारण सेवा सभी के लिए शुरू की गई। वायुसेना ने उन्नीस सौ अट्ठासी में आगरा से एक पैराशूट बटालियन समूह को लिया। यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने दो हज़ार आठ में अपनी उधारी दरों में शून्य दशमलव पाँच प्रतिशत की कमी की। आमेर का वीर और बहुत ही कूटनीतिज्ञ राजा सवाई जयसिंह का जन्म सोलह सौ अट्ठासी में हुआ। मुंबई में पृथ्वी थिएटर स्थापित करने वाले हिंदी फिल्म और रंगमंच अभिनय के इतिहास महापुरुष पृथ्वीराज कपूर का जन्म उन्नीस सौ छह में हुआ। स्वतंत्रता सेनानी और महिला अधिकारियों की पैरवी करने वाली अन्नपूर्णा महाराणा का जन्म उन्नीस सौ सत्रह में हुआ। अर्थशास्त्री अमर्त्य सेन का जन्म उन्नीस सौ तैंतीस में हुआ। हिंदी सिनेमा के प्रसिद्ध संगीतकार लक्ष्मीकांत का जन्म उन्नीस सौ सैंतीस में हुआ। भारतीय निशानेबाज मानवजीत सिंह संधू का जन्म उन्नीस सौ छिहत्तर में हुआ। परमवीर चक्र पाने वाले प्रथम भारतीय शहीद सोमनाथ शर्मा का निधन उन्नीस सौ सैंतालीस में हुआ। प्रसिद्ध लोक गायिका रेशमा का निधन दो हज़ार तेरह में हुआ। वायरल खबर में आज हम बात करेंगे हेल्पलाइन नंबर के बारे में। सोशल मीडिया पर कई सूचनाएं वायरल होती है, लेकिन सभी सच हो ये जरूरी नहीं है। इसी कड़ी में आज हम बात करेंगे हेल्पलाइन नंबर के बारे में। दरअसल पीआईबी ने अपने एक ट्वीट में लिखा है कि वरिष्ठ नागरिकों के लिए देश की पहली हेल्पलाइन टोल फ्री नंबर एक चार पाँच छह सात है। पीआईबी ने अभी ट्वीट में आगे लिखा है कि यह एल्डर लाइन पेंशन मुद्दों, कानूनी मुद्दों पर मुफ्त जानकारी और मार्गदर्शन प्रदान करती है, भावनात्मक समर्थन प्रदान करती है और दुर्व्यवहार के मामलों में हस्तक्षेप करती है और बेघरों को बचाती है। गूगल ने स्टूडेंट के लिए लॉन्च किए ये खास फीचर्स। गूगल ने स्टूडेंट की सहूलियत के लिए गणित, भौतिक और ज्यामिति के सवालों को हल करने के लिए कुछ नए फीचर्स लॉन्च किए हैं। इन फीचर्स की मदद से अब स्टूडेंट को चुटकियों में जवाब मिल जाएगा। गूगल की इस नई सुविधा छात्रों को गणित, भौतिकी और ज्यामिति के लिए अधिक सहायता प्रदान करती है। अब आप खोज बार में अपना समीकरण दर्ज करके या लेंस के साथ एक तस्वीर लेकर गणित और विज्ञान की समस्याओं का स्टेप बाय स्टेप समाधान प्राप्त कर सकते हैं। आपको बता दें कि गणित सॉल्वर डेस्कटॉप पर उपलब्ध है और जल्द ही मोबाइल पर भी उपलब्ध होगा। गूगल के भाषा मॉडल शब्द समस्याओं में सहायता प्रदान करते हैं और छात्र एक हज़ार से अधिक विषयों के लिए थ्री डी मॉडल और इंटरैक्टिव आरेखों के साथ एस अवधारणाओं का दृश्य रूप से पता लगा सकते हैं। गूगल अब एडवांस मॉडल के माध्यम से हाई स्कूल भौतिकी समस्याओं में सहायता प्रदान करता है। यह सुविधा ज्ञात और अज्ञात मूल्यों की पहचान करने और समस्याओं को हल करने के लिए सही सूत्रों का चयन करने में सहायता करती है। जेईई मेन 2024 सेशन वन के लिए रजिस्ट्रेशन शुरू। अगर आप भी उनमें से हैं जो जेईई मेन 2024 के सेशन वन के लिए रजिस्ट्रेशन करवाना चाहते हैं तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी यानी कि एनटीए के द्वारा जेईई मेन 2024 सेशन वन के लिए रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया शुरू कर दी गई है। ऐसे में इच्छुक लोग जो इसके लिए आवेदन करना चाहते हैं वह एनटीए की आधिकारिक website J E E main dot N T A dot N I C dot in पर जाकर फॉर्म भर सकते हैं। बता दें कि रजिस्ट्रेशन करने की अंतिम तारीख तीस नवंबर दो हज़ार तेईस तक निर्धारित की गई है। वहीं राष्ट्रीय परीक्षा एजेंसी के द्वारा परीक्षा पैटर्न और सिलेबस भी जारी कर दिए गए हैं, जिसके अनुसार जनवरी सेशन के लिए परीक्षा का आयोजन चौबीस जनवरी दो हज़ार चौबीस से एक फरवरी दो हज़ार चौबीस के बीच आयोजित किया जा सकता है। वहीं इसके अलावा दूसरे सेशन के परीक्षा का आयोजन एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से पंद्रह अप्रैल दो हज़ार चौबीस के बीच किया जा सकता। बता दें कि फॉर्म भरने के बाद एक कॉपी डाउनलोड कर लें और उसे अपने पास संभाल कर रख लें। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल और उससे जुड़े जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल, विज्ञान, करंट अफेयर्स और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांचों सवाल में आपने कितना सही उत्तर दिया, कृपया करके यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा बेघरों के लिए अबुआ आवास योजना के तहत आठ लाख घर बनाए जाएंगे? Option A Chhattisgarh, option B Punjab, option C Jharkhand, option D Bihar. इसका सही उत्तर है ऑप्शन सी झारखंड। अगला सवाल, हाल ही में कहां अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन सभा का छठा सत्र शुरू हुआ है? Option A Patna, option B New Delhi, option C Bengaluru, option D Mumbai. इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। अगला सवाल, क्षेत्रफल के हिसाब से बिहार का भारत में कौन सा स्थान है? ऑप्शन ए छठवां, ऑप्शन बी बारहवां, ऑप्शन सी आठवां, ऑप्शन डी तेरहवां। इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी बारहवां। अगला सवाल, निम्नलिखित में किस प्रदेश से बिहार की सीमाएं नहीं लगी है? Option A Uttar Pradesh, option B Jharkhand, option C Paschim Bengal, option D Madhya Pradesh. इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी मध्य प्रदेश। अगला सवाल, बिहार के जीटी रोड का क्या नाम है? ऑप्शन ए एनएच एक, ऑप्शन बी एनएच दो, ऑप्शन सी एनएच तीन, ऑप्शन डी एनएच चार।
इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी एन एच दो। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है विवेक मिश्रा, रामचंद्र सिंह, मोहम्मद फहीम, कस्तूरी शर्मा, करण राज, स्वर्णेश्वर कुमार, भारत प्रसाद, कुश कुमार यादव, मोहम्मद अफजल मंसूरी, राजीव कुमार, सीमा कुमारी, राम नरेश कुमार, संदीप, अतीक खान, मोहम्मद सकीर हुसैन। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, भारतीय टीम के सेमीफाइनल में पहुंचने पर आप शुभकामना संदेश देना चाहेंगे? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।